Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। SSC Stenographer 2024 एग्जाम के लिए आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? टॉपिक नंबर 12 में हम लोग पढ़ेंगे Musical Instrument Related Musician। तो इस टॉपिक से रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन 110% है कि पूछा ही जाएगा। तो जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एक्सपेक्टेड हैं वो पूरा कवर किया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है संदीप दास। संदीप दास ये कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? ओके, संदीप दास किस वाद्य यंत्र के प्रसिद्ध वादक हैं? तो आप कहेंगे तबला। तबला बजाते हैं। और एग्जाम में तबला से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। जैसे कि अल्लाह रखा जो है ये भी तबला बजाते हैं, जाकिर हुसैन, इनके अलावा किशन महाराज, स्वपन चौधरी, ये सब कौन है? तबला वादक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कराईकुडी मनी किस संगीत वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? मैंडोलिन, मृदंगम, गिटार या घटम। तो आप क्या कहेंगे? कराईकुडी मनी ये मृदंगम से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अलाउद्दीन खान किस संगीत वाद्य यंत्र से संबंधित है? अलाउद्दीन खान काफी फेमस ये पर्सन है अलाउद्दीन खान, और ये कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? तो आप कहेंगे सरोद बजाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है तोता राम शर्मा किस संगीत वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तोताराम शर्मा तबला, घटम, पखावाज, सहनाई, क्या होगा? तो पखावाज होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। ये इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं तोताराम शर्मा। नेक्स्ट है ललिता और नंदिनी बहनें किस यंत्र से पहचान करती हैं? ये कौन सा इंस्ट्रूमेंट बजाती हैं? ललिता और नंदिनी, मैंडोलिन, वायलिन, सरोद या बांसुरी। तो आप क्या कहेंगे? वायलिन बजाती हैं ये ललिता और नंदिनी। नेक्स्ट है जी हरिशंकर किस संगीत वाद्य यंत्र से संबंधित है? जी हरिशंकर ये कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? कंजीरा, बांसुरी, गिटार या सितार। तो आप क्या कहेंगे? राइट आंसर होगा कंजीरा। कंजीरा जो है ये बजाते हैं जी हरिशंकर। नेक्स्ट है जाकिर हुसैन। जाकिर हुसैन जिनको 2023 में जो है पद्म विभूषण मिला है, और ये कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? तो तबला बजाते हैं। नेक्स्ट है सुकन्या राम गोपाल का संबंध किस संगीत वाद्य यंत्र से है? तो ये जो सुकन्या है ये कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाती है? मैंडोलिन, बांसुरी, गिटार या घटम। तो आप कहेंगे घटम बजाती हैं कौन? सुकन्या राम गोपाल। नेक्स्ट है शकूर खान किस वाद्य यंत्र से जुड़े हैं?
ये भी काफी फेमस है, एग्जाम में काफी रिपीट होता है। शकूर खान वीणा, सहनाई, गिटार या सारंगी, कौन सा इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? तो आप कहेंगे सारंगी बजाते हैं। और आप जानते हैं सारंगी से रिलेटेड जो है राम नारायण भी हैं और ये भी क्वेश्चन काफी रिपीट होता है। नेक्स्ट है द्वारम वेंकट स्वामी नायडू, ये कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? द्वारम वेंकट स्वामी नायडू मैंडोलिन, वीणा, नादस्वरम, वायलिन, कौन सा इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? तो आप कहेंगे वायलिन बजाते हैं द्वारम वेंकट स्वामी नायडू। नेक्स्ट है असद अली खान, ये कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? सूरबहार, वायलिन, तबला, रुद्रवीणा, क्या होगा? तो आप कहेंगे रुद्रवीणा बजाते हैं कौन? असद अली खान। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा कार्नेटिक संगीत का हिस्सा नहीं है? है ना, हिंदुस्तानी म्यूजिक और Carnatic music. Hindustani music north India से रिलेटेड है, कार्नेटिक म्यूजिक साउथ इंडिया से रिलेटेड है। तो कौन सा हिस्सा नहीं है? तो आप कहेंगे ध्रुपद जो है ये कार्नेटिक म्यूजिक से नहीं है। नेक्स्ट है शिवनाथ मिश्रा बनारस घराने के प्रतिपादक हैं और वे कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? तो आप क्या कहेंगे शिवनाथ मिश्रा के बारे में? शिवनाथ मिश्रा जो कि सितार बजाते हैं। ओके, पंडित रविशंकर ये कौन सा इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? ये भी सितार बजाते हैं। नेक्स्ट है बुद्धदेव दास गुप्ता, ये कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? बुद्धदेव दास गुप्ता सरोद, सहनाई, संतूर या सितार। तो ठीक है, तो आप कहेंगे सरोद बजाते हैं। नेक्स्ट है स्वपन चौधरी किस संगीत वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? स्वपन चौधरी की अगर बात करें तो ये किस वाद्य यंत्र से जुड़े हुए हैं? मैंडोलिन, मृदंगम, वीणा या तबला। तो आप कहेंगे तबला वादक है स्वपन चौधरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है जन प्रकाश घोष। देखिए जन प्रकाश घोष जो है ये तबला से रिलेटेड है। नेक्स्ट है पंडित अयोध्या प्रसाद, गोपाल दास और बाबू राम शंकर पागलदास, ये किस वाद्य यंत्र के प्रसिद्ध वादक हैं? तो ये इतना भी नाम आप देख रहे हैं, अयोध्या प्रसाद, गोपाल दास, बाबू राम, बाबू राम शंकर पागलदास, ये सब जो है पखावाज से रिलेटेड हैं। ठीक है, तो यहाँ राइट आंसर क्या होगा? Option number two. नेक्स्ट है सुंदरम बालाचंदर, ये किस संगीत वाद्य यंत्र से जुड़े हुए हैं? ठीक है, मृदंगम, बांसुरी, वीणा, संतूर। तो आप कहेंगे वीणा से रिलेटेड है कौन? सुंदरम बालाचंदर। नेक्स्ट है कादरी गोपालनाथ किस संगीत वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? कादरी गोपालनाथ की बात करें, ये किस संगीत वाद्य यंत्र से संबंधित है? नाद स्वरम, सैक्सोफोनिस्ट, गिटार या सितार। तो आप कहेंगे सैक्सोफोनिस्ट। नेक्स्ट है अलाउद्दीन खान किस संगीत वाद्य यंत्र से संबंधित हैं?
अलाउद्दीन खान की बात करें तो ये कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? तो ये सरोद बजाते हैं। नेक्स्ट है उस्ताद बिस्मिल्लाह खान। देखिए बिस्मिल्लाह खान को कौन नहीं जानता है, इनको जो है भारत रत्न भी मिल चुका है बिस्मिल्लाह खान को, और ये सहनाई बजा सहनाई बजाते हैं, ठीक है, बिस्मिल्लाह खान। नेक्स्ट है उस्ताद अल्लाह रखा, ये कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? तो अल्लाह रखा की बात करें ये कौन सा इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड है? वीणा, घटम, तबला या संतूर? तो आप कहेंगे तबला से रिलेटेड है अल्लाह रखा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा कर्नाटिक संगीत में प्रयुक्त होने वाला तालवाद नहीं है? ठीक है, वो कौन सा परक्यूशन इंस्ट्रूमेंट है जो कि यहाँ पर कर्नाटिक से रिलेटेड नहीं है, कर्नाटिक म्यूजिक से? तो आप कहेंगे मैंडोलिन। नेक्स्ट है टी एच विनायकराम किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? टी एच विनायकराम की बात करें जो कि एक फेमस म्यूजिशियन है, और ये कौन सा इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? तो घटम बजाते हैं टी एच विनायकराम। नेक्स्ट है वी बलसारा जो है वो किस संगीत वाद्य यंत्र से जुड़े हैं? वी बलसारा की बात करें तो ये पियानो बजाते हैं, ठीक है, तो याद रखना है आपको पियानो। नेक्स्ट है अन्नपूर्णा देवी। देखिए अन्नपूर्णा देवी कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाती हैं? सरोद, संतूर, वीणा या सुरबहार? तो आप कहेंगे सुरबहार बजाती हैं अन्नपूर्णा देवी। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा एक तार युक्त वाद्य यंत्र नहीं है? स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट इनमें से कौन सा नहीं है? बांसुरी, वायलिन, मैंडोलिन या गिटार? तो आप कहेंगे बांसुरी जो है ये विंड इंस्ट्रूमेंट है, तार युक्त वाद्य यंत्र नहीं है। नेक्स्ट है अप्पा जलगांवकर ये किस वाद्य यंत्र से जुड़े हैं? अप्पा जलगांवकर की बात करें तो ये हारमोनियम से रिलेटेड है। नेक्स्ट है गुजरात के लोक संगीत में आमतौर पर कौन सा तार वाला वाद्य यंत्र बजाया जाता है? तो गुजरात का जो लोक संगीत होता है उसमें कौन सा तार वाला वाद्य यंत्र बजाया जाता है? तुरी, मंगल, जंतर या पावा? तो आप कहेंगे जंतर। नेक्स्ट क्वेश्चन है लक्ष्मी नारायण ये कौन सा वाद्य यंत्र बजाती हैं? लक्ष्मी नारायण वायलिन, वीणा, संतूर या सितार? तो आप कहेंगे ये तो वायलिन से रिलेटेड है। नेक्स्ट है इमरत खान कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? इमरत खान सुरबहार, सारंगी, सरोद, संतूर। तो इमरत खान का आंसर क्या होगा? सुरबहार। नेक्स्ट है उस्ताद विलायत खान ये कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? सितार, सरोद, तानपुरा या वायलिन? तो आप कहेंगे विलायत खान ये सितार बजाते हैं। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा एक ताल वाद्य यंत्र नहीं है? घटम, तबला, मृदंगम या सरोद? तो ताल वाद्य यंत्र कौन सा नहीं है? तो सरोद है, क्योंकि सरोद क्या है? स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट है।
मोही बहाउद्दीन डागर ये कौन सा जो है वाद्य यंत्र बजाते हैं? मोही बहाउद्दीन डागर की बात करें, ये जो है रुद्र वीणा बजाते हैं। ओके, मोही बहाउद्दीन डागर रुद्र वीणा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पवन वाद्य यंत्र नहीं है? विंड इंस्ट्रूमेंट नहीं है। बांसुरी, सैक्सोफोन, मृदंगम या सहनाई? क्या होगा? तो आप कहेंगे मृदंगम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंडित शिव कुमार शर्मा कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? शिव कुमार शर्मा संतूर, सरोद, वायलिन या सारंगी? तो आप कहेंगे सरोद बजा, संतूर बजाते हैं शिव कुमार शर्मा। निम्नलिखित में से किस संगीत वाद्य यंत्र को मंगल वाद्य के नाम से भी जाना जाता है? तो वो कौन सा संगीत वाद्य यंत्र है जिसको मंगल वाद्य के नाम से भी जाना जाता है? सहनाई, तबला, संतूर या डमरू? तो आप कहेंगे सहनाई है वो इंस्ट्रूमेंट जिसको मंगल वाद्य के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, हरि प्रसाद चौरसिया किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? हरि प्रसाद चौरसिया की बात करें तो ये बांसुरी बजाते हैं। नेक्स्ट है, सहनाई एक वायु वाद्य यंत्र है जिसकी नली में कितने छेद होते हैं? How many holes along the tube? तो आप कहेंगे सेवन होल्स होते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा तार वाद्य यंत्र ब्रजभूषण काबरा द्वारा बजाया जाता है? मोहन वीणा, सितार, वायलिन, गिटार। तो ब्रजभूषण काबरा के द्वारा जो है गिटार बजाया जाता है। राम नारायण किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? राम नारायण सारंगी से संबंधित है। नेक्स्ट है, शेख चिन्ना मौलाना ये किस वाद्य यंत्र को बजाया करते थे? शेख चिन्ना मौलाना जो है किस वाद्य यंत्र को बजाया जा, बजाया करते थे? तो आप कहेंगे नाद स्वरम। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध संगीतकार शकूर खान किस वाद्य यंत्र से जुड़े थे? ठीक है, प्रसिद्ध संगीतकार शकूर खान किस वाद्य यंत्र से जुड़े थे? तो आप कहेंगे सारंगी से। नेक्स्ट है, यू श्रीनिवास किस संगीत वाद्य यंत्र से संबंधित है? यू श्रीनिवास की बात करें तो ये जो है मैंडोलिन से संबंधित है। नेक्स्ट है, संगीतकार शिवमणि किस संगीत वाद्य यंत्र से संबंधित है? शिवमणि जो है ये कौन सा इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? तो ड्रम्स बजाते हैं, ठीक है, ढोल। अली अकबर खान किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? सारंगी, सहनाई, सरोद, हारमोनियम। तो अली अकबर खान सरोद बजाते हैं। नेक्स्ट है, सत्यदेव पवार ये कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? वायलिन, सहनाई, वीणा, सितार। तो आप कहेंगे सत्यदेव पवार वायलिन बजाते हैं।
नेक्स्ट है उस्ताद सुल्तान खान, ये कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? ड्रम्स, सारंगी, तबला, बांसुरी। तो आप कहेंगे उस्ताद सुल्तान खान सारंगी बजाते हैं। नेक्स्ट है भजन सपोरी, ये कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? भजन सपोरी, अभय सपोरी, ये दोनों जो हैं संतूर से रिलेटेड हैं। नेक्स्ट है पी सतीश व्यास, ये भी संतूर बजाते हैं, इसको भी आपको ध्यान रखना है। पी पंडित सतीश व्यास जो है ये कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? संतूर बजाते हैं। तो इस तरीके से Musical Instrument Related Musician के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर कर लिया गया है। तो मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।